સત કેવલ સાહેબ, PARAMGURU PATHShala SAT Keval Vidya Mandir Gujarati માધ્યમ स्कूल सारसा। मैं काजल हिंगू ऑनलाइन शिक्षण कार्य के तरीके में आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं काजल हिंगू, कक्षा पाँच, विषय हिंदी, यूनिट नंबर एक, यातायात। આજનો વિષય છે આપણો યાતાયાત, ઇકાઈ એક, યાતાયાત ચિત્રપાઠ। विद्यार्थी मित्रों, मैं आपको मिनट देती हूँ, आप यह चित्र देखें। યાતાયાતને ગુજરાતીમાં કહેવાય છે વાહન વ્યવહાર। तो हम दो चित्र है आपके सामने, हम दो चित्रों में आपको बताएंगे कि इस चित्रों में कौन-कौन से साधन है और बगीचे में कौन-कौन से फूल है, ये सब आपको मैं बताऊंगी। यह यातायात के साधनों और बगीचे का चित्र है। आप सब ध्यान से देखिए ये चित्र में। यह यातायात के साधनों और बगीचे का चित्र है। चित्र में यातायात के ये साधन दिखाई देते हैं जो मैं आपको बताऊंगी। एक है cycle, scooter, motor car, rickshaw, bus, rail, नौका, जहाज, हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज। ये सब आपको दिखाई देता है ना? ओके, तो ये सब यातायात के साधनों है।
और दूसरा भी है इसमें, बगीचे का दृश्य भी साथ में जुड़ा हुआ है। क्या है साथ में? बगीचे का दृश्य भी साथ में जुड़ा हुआ है। बगीचे में कौन कौन से फूलों दिखाई दे रहे हैं आपको? मैं आपको बताऊंगी। आपको तो पता है ना, चित्र में दिखाई देता है है ना सब फूल, लेकिन उनका नाम क्या है मैं वो आपको बताऊंगी। बगीचे में चंपा, मोगरा, गुलाब, गुड़हल आदि फूल है। अब आप सबको पता चल गया ये दोनों चित्रों में क्या क्या है और आपको क्या क्या दिखाई पड़ता है। अब हम आगे चलते हैं। ओके, आप सभी को पता चल गया है ना कि ये चित्र कौन सा है? ये चित्र बगीचे का है। तो ये बगीचे के चित्र में मैं आपको एक क्वेश्चन पूछूंगी। ओके, तो पहला क्वेश्चन है, चित्र देखकर फूलों के नाम की सूची बनाइए। तो मैंने आपको बताया था कि इस चित्र में कौन कौन से फूल दिखाई दे रहे हैं, मैंने आपको उन सभी का नाम बताया है, तो आपको पता चलना चाहिए। ओके, तो मैं आपको बताती हूँ। चित्र में चंपा, मोगरा, गुलाब और गुड़हल के फूल दिखाई देते हैं। आप सबको दिखाई देते हैं ना? Very good. Okay, हम दूसरा क्वेश्चन मैं पूछती हूँ। चित्र में नहीं है ऐसे फूलों की सूची आपको बता बतानी है। तो आप जानते हैं दूसरे फूलों हिंदी में कौन कौन से नाम है? आप जानते हैं कि इस बगीचे में कौन सा फूल नहीं है? तो मैं आपको बताती हूँ। कमल, गेंदा, चमेली, बारहमासी, रात रानी, सूरजमुखी आदि फूल इस बगीचे में नहीं दिखाई देते। तो आप सभी को पता चला? ओके, तो मैंने आपको सभी फूलों के नाम बताए और फूल इस बगीचे में नहीं है उनका भी मैंने आपको बता दिया। अब हम आगे चलते हैं। ओके, ये चित्र Yatayaat के साधनों की सूची बनाइए। तो मैंने आपको बोला था ना कि इस चित्र में कौन कौन से साधन दिखाई दे रहे हैं।
ओके, तो मैं आपको बताती हूँ। चित्र में यातायात के साधने है ऑटो रिक्शा, बस, नौका, जहाज। इस चित्र में हम सबको ये साधन दिखाई देते हैं। अब हम चौथा क्वेश्चन पर जाएंगे। उन यातायात के साधनों के नाम बताइए जो चित्र में नहीं है। तो आप सबको बताना है कि इस चित्र में कौन से साधन नहीं है, आपको कौन से साधन नहीं दिख रहे हैं वो आपको बताना है। अभी तो मैं आपको बताती हूँ। तांगा, बैलगाड़ी, ऊँट गाड़ी आदि इस चित्र में दिखाई देते नहीं है। तो आप सबको पता चल गया कि ये दोनों चित्र में से आपको क्या-क्या दिखाई देते हैं और क्या-क्या नहीं। आपने जिन यातायात के साधनों के नाम लिखे हैं उन्हें नीचे दी गई तालिका में वर्गीकृत कीजिए। तो मैं आपको पहले दो पहियों वाले साधनों की सूची बनानी है। तो मैं आपको बताती हूँ कि दो पहिए वाले साधनों कौन-कौन से हैं। साइकिल, स्कूटर, तांगा और बैलगाड़ी। ये चारों साधन दो पहिए वाले होते हैं। आपको पता है ना दो पहियों वाले साधनों कौन-कौन से हैं? तो एक साइकिल, स्कूटर, तांगा और बैलगाड़ी। ओके, अब हम आगे चलते हैं। तो तीन पहियों वाले साधनों कौन-कौन से हैं? तो तीन पहियों वाले साधनों में एक ही है, कौन सा? रिक्शा यानी ऑटो रिक्शा। और चार पहियों वाले में साधनों कौन-कौन से हैं? एक मोटर कार और दूसरा ऊँट गाड़ी। और चार से अधिक पहियों वाले कौन से साधन है? तो के बस और रेल। रेल में भी कितने अधिक पहिए होते हैं और बस में भी चार से अधिक पहिए होते हैं। ये कोष्टक यानी टेबल के अंदर खाली छोड़ा है, उसके अंदर आपको मैंने जो कुछ भी बताया वो सब आपको लिखना है। तो अपनी नोट और पेंसिल लेके ऐसा कोष्टक बनाइए और उसमें यातायात के साधनों वर्गीकृत कीजिए। अब आपको ये सब लिखना है अपनी नोटबुक में। ओके विद्यार्थी मित्रों, आपको पता चला ना हमें क्या लिखना है। ओके।
अब हम आगे चलेंगे तो तालिका टू, सड़क पर चलने वाले यातायात के साधन बताइए। ये सब आपको पता ही होगा कि सड़क पर कौन-कौन से साधन चलते हैं। तो पहला है साइकिल, रिक्शा, स्कूटर, बस, तांगा, मोटर कार, बैलगाड़ी और ऊँट गाड़ी। ये सभी साधन सड़क पर चलने वाले यातायात के साधन हैं। हवा में उड़ने वाले यातायात के साधन कौन-कौन से हैं, आप सभी को पता है ना? नहीं पता तो मैं आपको बता दी हूँ। हवा में उड़ने वाले यातायात के साधन ये है। कौन-कौन से? हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज। पानी में चलने वाले यातायात के साधन कौन-कौन से हैं, मैं आपको बताती हूँ। नाव और जहाज। ये कोष्टक यानी टेबल के अंदर खाली जगह मैंने छोड़ी है, उसके अंदर आपको मैंने जो कुछ भी बताया वो सब आपको यहाँ लिखना है। तो अपनी नोटबुक और पेंसिल लेके ऐसा कोष्टक बनाइए और उसमें यातायात के साधन की वर्गीकृत कीजिए। तो आप सभी को पता चला ना कि मैंने आपको चित्र में कौन-कौन से साधन है, कौन-कौन से फूल है, कौन-कौन से साधन सड़क पर चलते हैं, कौन-कौन के साधन हवा में उड़ उड़ने वाले हैं और कौन-कौन के साधन पानी में चलने वाले हैं। और दो पहिए वाले, तीन पहिए वाले, चार पहिए वाले और चार से अधिक पहिए वाले कौन-कौन से हैं, ये सब आपको नोटबुक में कोष्टक बनाकर आपको लिखना है। आप सबको क्या दिखाई देता है? नीचे दिए गए ticket का चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आज मैं आपको बताऊंगी कि रेलवे ticket में क्या-क्या दिखाई देता है और।
बस की ticket में क्या क्या होता है। तो हम पहले जाएंगे रेलवे ticket पर। तो ये रेलगाड़ी की ticket है, तो इनमें सीरियल नंबर है यानी क्रमांक नंबर और दिनांक दिखाई देती है और कहाँ से कहाँ जा रही है उसका नाम लिखा होता है। ये रेलगाड़ी मुंबई सेंट्रल से अहमदाबाद जा रही है और इसमें व्यक्ति का नाम, व्यक्ति की आयु और इसमें किराया कितना है वो भी हमको दिखता है। तो इस ticket में कितना किराया दिखाई देता है आपको? दो सौ चार। ओके, अब हम बस की ticket पर देखते हैं कि बस की ticket में क्या लिखा जाता है और हमें क्या दिखता है। ये बस की ticket है G S R T C की, इंदौर डेपो। उसका सीरियल नंबर है यानी क्रमांक नंबर दिखाई पड़ता है और दिनांक और वो और उनका समय भी ticket पर लिखा जाता है। और आपको पता है ये बस ticket में भी लिखा जाता है कहाँ से कहाँ जा रही है। तो ये बस ticket हडाद से चिलोड़ा जा रही है और ये कितनी दूर है यानी डिस्टेंस कितना है, तो एक एक सौ पैंतीस किलोमीटर दूर है। और वह कौन सी जगह है, वो कौन सी है? गुजरात में। कौन सा राज्य है? तो गुजरात। और उनका किराया है नब्बे रुपये। और टैक्स मिलाकर देखते हैं तो इक्यानवे रुपये लगते हैं। ये दोनों ticket का चित्र देखकर प्रश्न के उत्तर देंगे। तो पहला क्वेश्चन है, यह क्या है? तो यह क्या है बच्चों? यह क्या है? मैंने आपको बताया है ना कि जो ये दोनों ticket है, एक रेल गाड़ी की है और एक बस की है। तो हम ये क्वेश्चन का जवाब देंगे। यह क्या है? तो यह ticket है। बस का ticket कहाँ से कहाँ तक का है? विद्यार्थी मित्रों, आपको बस का ticket दिखाई दे रहा है, कहाँ से कहाँ तक का है?
बोलो। ओके, हडास से चिलोड़ा तक। अब तीसरा क्वेश्चन, रेलवे का ticket कहाँ से कहाँ तक का है? मैंने आपको बताया था, आपको पता है? आप बोलो, कहाँ से कहाँ तक जा रही है रेलगाड़ी? मुंबई सेंट्रल से अहमदाबाद। ओके। चौथा क्वेश्चन, बस के ticket में किराया कितना लिखा है? तो आपको पता है कितना लिखा है? आप बस के ticket पर देखो, ध्यान से देखो, किराया कितना लिखा है? नब्बे रुपीस। लेकिन टोल टैक्स मिलाकर इक्यानवे रुपीस उनका किराया है। कितनी व्यक्ति का? एक व्यक्ति का। ओके, आपको पता चला ना? अब पांचवा क्वेश्चन, रेलवे का ticket पढ़कर किराया बताइए। तो हम सब कहाँ देखेंगे? रेलवे ticket पर। इनमें लिखा होता है कितना किराया होता है, तो आप सबको दिखाई देता है? ओके, तो कितना है? दो सौ चार। आपको पता चला ना? गुड। हम छठा क्वेश्चन, रेलवे ticket का दिनांक बताइए। मैंने आपको पहले भी बताया था कि रेलवे ticket पर ऊपर दिनांक भी होती है, तो कितनी दिनांक है? ग्यारह ग्यारह दो हजार ग्यारह। आपको दिखाई ना? वेरी गुड। अब सातवां क्वेश्चन, बस और रेल के अलावा कहाँ कहाँ ticket लगता है? तो आज मैं बताऊंगी आपको, बस और रेल के अलावा हवाई जहाज और दरियाई जहाज में ticket लगता है। विद्यार्थी मित्रों, आपको समझ प्राप्त हुई ना कि रेलगाड़ी की ticket और बस का ticket में आपको पता चल गया होगा। तो आप सब ये क्वेश्चन आंसर आपके नोटबुक में लिखे। विद्यार्थी मित्रों, आप सबको लिखना ही है हिंदी में। ओके, तो हम अब जाएंगे। दो चित्र है, आपको दिखाई देता है ना? दो चित्र है। इस चित्र का अवलोकन करना है और आपको इस चित्र में जो भेद है वो आपको स्पष्ट करना है। तो चित्र एक और चित्र दो।
तो इस चित्र में आपको क्या दिखाई देता है और क्या नहीं दिखाई देता। तो हम जाएंगे पहले चित्र में। तो पहले चित्र में कुत्ते के आगे हड्डी है। क्या है? कुत्ते के आगे हड्डी है। तो आपको दिखाई देता है ना हड्डी कुत्ते के आगे। और दूसरे चित्र में देखें तो कुत्ते के आगे हड्डी नहीं दिखाई देती। ओके, और पहले चित्र में हम जाएंगे फिर से। छोटे लड़के का चित्र पूरा है। ये पहले चित्र में दो है लड़के, तो पहले चित्र में छोटे लड़के का चित्र पूरा दिखाई देता है और दूसरे चित्र में आधा दिखाई देता है। आपको दिखाई देता है ना? ओके। और छोटे लड़के के पास छोटी गेंद है। तो पहले चित्र में क्या दिखाई देता है? छोटे लड़के के पास छोटी गेंद है। और दूसरे चित्र में छोटे लड़के के पास गेंद नहीं है। और पहले फूल की चार पंखुड़ियाँ है। पहले चित्र में क्या है? चार पंखुड़ियाँ दिखाई देती है। और दूसरे चित्र में पांच पंखुड़ियाँ दिखाई दे रही है। आपको दिखाई दी ना? ओके। अब पहले चित्र में देखें, पहले फूल के पास घास नहीं है और दूसरे चित्र में पहले फूल के पास घास उगी हुई है। तो आप सबको पता चला ना कि इस दो चित्रों में कौन से कौन से भेद स्पष्ट किए गए, मैंने आपको बताया। तो अब हम अगले वीडियो तक आपको ये नोटबुक में लिखना है। अस्तु, सत केवल साहेब।